हेलो दोस्तों कैसे है आप आसारता हूँ कि ठीकी होंगे आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है दुनिया के सबसे लगजरी हवाई जहाँज के बारे में एक समय ऐसा था जब एरोपलेन जैसी उडने वाली चीज को पहली बार देखकर हम हैरान हो गए थे और फिर वक्त के साथ चलते चलते टेकनोलोजी इतने एडवांस हो गई कि जिसका हम अंदाजा भी नहीं लगा पाए आज हम देखने वाले हैं दुनिया के सबसे लगजरी हवाई जहाँज के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं हमारी लिस्ट में चोथे नंबर पर आता है बोईंग 7478 वी आईपी जिस हवाई जहाँज के नाम में ही वी आईपी सब्दों सामिल हो वो हवाई जहाँज डिखने में भी कैसा होगा इसकी कल्पना आपने जरूर कर रही ली होगी दुनिया के सबसे मशूर हवाई जहाँजों में से ये एक हवाई जहाँज है बोईंग 7478 वी आईपी जो सबसे लंबा और दूसरा सबसे बड़ा एरलाइनर है 150 मिलियन डॉलर किम्मत वाले इस हवाई जहाँज की अंदर की बनावाट किसी पेलेस से कम नहीं है इसलिए इसमें बेटने का मज़ा किंग से ओच कम नहीं है हमारी लिस्ट में तिसरे नंबर पर आता है बोईंग 474-400 ये हवाई जहाँज अपनी खुशूरती के कारण आश्मन की रानी कहला आता है इसकी किम्मत करीब 220 मिलियन डॉलर है और अगर इसकी किसमता की बात करे तो यह 14 लोगों को बड़ी आसानी से रख सकता है इस बेज किम्मती हवाई जहाँज को प्रिंस अलवरिद विन तलाल ने साल 2000 में खरीदा था हमारी लिस्ट में दूसरे नंबर पर है B2 Spirits Tilt Bomber इसके नाम से यह अंदाजा लगी गया होगा कि यह कोई साही हवाई जहाँज नहीं है बलकि इसका संबंध एरफोर्स से हो सकता है और असलियत में यह अमरिका का एरफोर्स का लड़ा को विमन है जो किसी ब्रह्मास्तर से कम नहीं है इस लड़ा को विमन की कोस्ट करीब 2.1 बिलियन डॉलर है इसलिए संसार के सबसे महंगे अवाई जहां जो में इसका भी नाम आता है हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर है Airbus A318 Airbus A318 दुनिया के सबसे महंगे प्राइवेट प्लैन में गिना जाता है 500 मिलियन डॉलर के यह इस प्राइवेट प्लैन की माली की साउधी अरब के राजा की है जो अपनी सान और सोकत के लिए जाने जाते है और बेस किमती चीज रखने के लिए यह जाने जाते है तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते है अगले वीडियो में अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और शेर कीजिए अगर आपको हमारी चैनल अच्छी लगी हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू